शूर्पणखा इंद्र की सबसे सुंदर अप्सराओं में से एक थी, जिसका नाम नयनतारा था। उसे वज्रा ऋषि की तपस्या भंग करने के फलस्वरूप उनके श्राप लगने से वह त्रेता युग में प्रेतवंश में जन्म लिया। श्री रामचरित मानस के अरण्य कांड में के उल्लेख अनुसार उसने राम जी से विवाह प्रस्ताव रखा, तुम सम पुरुष नमो सम नारी, यह संजोग विधि रचा बिचारी, न तो तुम्हारे समान कोई पुरुष है, न मेरे समान स्त्री। विधाता ने यह जोड़ा बहुत विचार कर रचा। गर्ग संहिता मथुरा खंड में उल्लेखित है कि लक्ष्मण जी द्वारा नाक कट जाने के फलस्वरूप वह रावण को यह वृतांत बताया और अपने को लज्जित महसूस हुआ जान के वह होकर वह पुष्कर चली गई। सरोवर में भगवान शंकर का ध्यान करती हुई शूर्पणखा ने हजार वर्षों तक तपस्या की। इससे प्रसन्न हो शिव जी ने उससे उसकी इच्छा को पूछा। उत्तर में शूर्पणखा ने राम जी को अपना पति के रूप में मांगा और शिव जी ने यह वरदान दिया वरदान दिया कि हे सुंदरी, तुम्हारा यह इच्छा द्वापर युग के अंत में मथुरा नगरी में पूर्ण होगी। कृष्ण जी द्वापर युग में कुब्जा नाम की एक कुबड़ रोग से पीड़ित महिला का स्पर्श मात्र से ही ठीक किया, वह सुपर्णखा ही थी और उन्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया। जनमानस में शूर्पणखा की छवि राक्षसी होने, कामी होने, निर्ममता से नरसंहार करने की होने से वह घृणा की दृष्टि से देखी जाती है। करोड़ों जन्मों तक तपस्या करने के बाद भी ऋषिमुनियों को भगवत दर्शन लाभ नहीं हो पाते, परंतु इसने उनके दर्शन के साथ साथ बातें भी की तथा श्री राम ने उसकी लक्ष्मण जी से भी बात करवाकर भक्तिस्वरूपा आद्या शक्ति सीता माता के दर्शन भी करवा दिए। एक जिज्ञासा बनी रहती है कि आखिर शूर्पणखा ने ऐसा कौन सा पुण्य किया होगा जिससे उसे यह सौभाग्य प्राप्त हुआ। मनीषी व ज्ञानीजन हमेशा इसका चिंतन किया करते हैं।